Actor Aditya Singh Rajput की अचानक मौत से एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को बड़ा झटका लगा है। 22 मई को एक्टर अपने अपार्टमेंट में मृत पाए गए थे। वहीं अब इस मामले में पुलिस ने चौंका देने वाला खुलासा किया है। पुलिस ने कहा है कि आदित्य की पिछले कुछ दिनों से तबीयत ठीक नहीं थी। नौकरानी ने पुलिस को बताया कि अभिनेता को खांसी, जुकाम और उल्टी हो रही थी। आदित्य ने रविवार को भी पार्टी की थी। नौकरानी के बयान के मुताबिक सोमवार सुबह 11 बजे आदित्य उठकर नाश्ते में पराठा खाया था, लेकिन उसके बाद उन्हें लगातार उल्टी होने लगी थी। इसके बाद उनके कुक को खिचड़ी बनाने को कहा। दोपहर 2 बजे से 2:30 बजे के बीच aditya singh rajput बाथरूम में चले गए। उनके घर के नौकर ने जोर से गिरने की आवाज सुनी और उसे देखने के लिए वो दौड़ा तो आदित्य जमीन पर गिर गया था, जिसके वजह से उन्हें चोट आई थी। वॉचमैन के बयान के मुताबिक जब वो गया तो बाथरूम के कुछ टाइल्सें टूटी हुई थी। हाउस हेल्पर नीचे के ओर दौड़ी और वॉचमैन से मदद मांगी। वॉचमैन ऊपर गया और राजपूत को सोसाइटी के बाहर स्थित एक अस्पताल से डॉक्टर को लेकर आया। डॉक्टर ने सुझाव दिया कि उन्हें हॉस्पिटल शिफ्ट करना होगा। फिर आदित्य की एक फीमेल फ्रेंड और पुलिस को सूचित किया गया। आदित्य को जागेश्वरी के ट्रामा केयर हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। यहाँ हम आपको बता दें कि फिलहाल पुलिस अभी इस मामले में जांच में जुटी है, लेकिन दूसरी तरफ आज सुबह 11 बजे सिद्धार्थ के बॉडी अस्पताल पोस्टमार्टम करने के बाद परिवार वालों की मंजूरी के साथ अंतिम संस्कार कर दिया जाएगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। ऐसे एंटरटेनमेंट और देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहे वीओपी हिंदी के साथ। धन्यवाद।